कार्तिक माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी देव उठनी हरि प्रबोधिनी एकादशी पर गुरुवार को हजारों श्रद्धालुओं ने आस्था की डुबकी लगाई और दान पुण्य के बाद श्री हरि की आराधना कर भगवान शालिग्राम तुलसी का पूरे श्रद्धा के साथ विवाह रचाया। एकादशी पर गंगा स्नान के लिए श्रद्धालु भोर से ही स्नान के लिए उमड़ रहे हैं। स्नान के बाद लोग दान पुण्य कर श्री हरि की आराधना कर रहे हैं। हरि प्रबोधिनी एकादशी से चराचर जगत के पालनहार श्री हरि भी 4 मास की योग निद्रा से जाग गए। श्री हरि के योग निद्रा से जागने के साथ ही मांगलिक कार्य भी शुरू हो जाएगा। एकादशी पर शहर के प्रमुख चौराहों, मोहल्लों में लगे गन्ने की अस्थायी दुकानों पर लोगों ने जमकर खरीदारी की। स्थित श्रीमठ में गुरुवार शाम तुलसी विवाह पूरे धूमधाम से होगा। मठ से जुड़े संतों के अनुसार शाम को गाजे बाजे के साथ भगवान शालिग्राम की बारात निकाली जाएगी। सानिध्य में द्वार पूजा होगी। पूजन अर्चन के साथ ही विधिवत शालिग्राम तुलसी विवाह होगा। शास्त्रों में वर्णित है कि कार्तिक मास में एकादशी तिथि पर तुलसी विवाह का विशेष महत्व है। तुलसी का विवाह भगवान के शालिग्राम अवतार के साथ होता है। माना जाता है कि तुलसी विवाह करने से घर में सुख शांति बनी रहती है और मां लक्ष्मी और भगवान विष्णु की कृपा बनी रहती है। लोग घरों के अलावा घाटों पर तुलसी विवाह की परंपरा को निभाते हैं। घरों में तुलसी के पौधे पर जल अर्पण कर शाम को दीप भी जलाए गए। माना जाता है कि इससे घर परिवार में सुख समृद्धि बनी रहती है। घर में मां लक्ष्मी और भगवान विष्णु का वास रहता है।